samsung के मोबाइल में app lock kaise lagaye. दोस्तों अगर आप अपने samsung का मोबाइल है आपके पास, अपने व्हाट्सअप को या फिर अपने कोई भी गेम्स को, फ्री फायर या फिर कोई भी गेम्स को या फिर जो आप यहाँ पे app lock लगाना चाहते हो अपने samsung के मोबाइल में, आपके पास चाहे कोई सा भी samsung का मोबाइल हो जिसमें आप जो है app lock को लगाना चाहते हो अपने व्हाट्सअप या फिर किसी गेम्स को, बिल्कुल आसानी से लगा सकते हो। आपके पास चाहे कोई सा भी samsung mobile है तो आप आसानी से app lock को लगा सकते हो। सबसे पहले आपको जो यहाँ पे मैं तरीका बताऊंगा, आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। आपके पास चाहे कोई सा भी samsung हो ना, बस आपको यही तरीका करना है। आप प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करके आपको सर्च बार क्लिक करना है। देन देखो यहाँ पर आपको सर्च बार क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो है app lock लिख के सर्च करना है। आप app lock लिख के सर्च कर दो, नॉर्मली जो आपका app lock का आपको लिख के सर्च करना है। अब सर्च करने के बाद देखो बहुत सारे यहाँ पे एप्लीकेशन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर मैं आपको एक एप्लीकेशन बताऊंगा, जो एप्लीकेशन यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे ये एप्लीकेशन है, आ, एक एप्लीकेशन बता रहा हूँ यहाँ पे, ये वाला app lock. इस वाली एप्लीकेशन को जो है आपको जो है प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड करना होगा। ये app lock के नाम से ये एप्लीकेशन रहेगा। अब इस एप्लीकेशन को यहाँ पे जो है आपको डाउनलोड करना होगा। अब डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे जो है जस्ट आपको एक से मिनट लेगा या फिर कुछ सेकंड्स ले लेंगे, आपके इंटरनेट पे डिपेंड करता है, ठीक है। आप ये वाली एप्लीकेशन को आपको जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना होगा app lock के एप्लीकेशन को। अब जैसे ही फ्रेंड्स ये एप्लीकेशन जो है आपकी मोबाइल के अंदर जो है ना ये डाउनलोड हो जाएगी, तो डाउनलोड हो जाने के बाद आपको अगला स्टेप क्या करना होगा ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। आप देखो मेरी एप्लीकेशन यहाँ पे ये इंस्टॉल हो रहा है, तो तब तक के लिए थोड़ा सा वेट कर दो। जैसे इसका इंस्टॉल कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ से आपको इस एप्लीकेशन को जो है ओपन करना है। आप ओपन कैसे करना है, यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे जो यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर ही यहाँ पर आपको क्लिक करके ओपन करना है। तो ये इंस्टॉल हो रहा है क्योंकि यहाँ पे एप्लीकेशन में थोड़ा जो यहाँ पे कभी कभी कोई कोई मोबाइल्स में जो है टाइम लग जाता है ओपन होने में, मतलब इंस्टॉल होने में। अगर आपका लो एंड डिवाइस है तो ये आपको दिक्कत आ सकती है, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पे मैं ओपन के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ तो ये एप्लीकेशन यहाँ पे इस तरीके से आपका जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे जो है एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अभी यहाँ पे देखो कोई भी आप यहाँ पे जो दोस्तों यहाँ पे जो है लॉक को जो है सेलेक्ट कर दो, ठीक है। कोई भी अपना पैटर्न लॉक जो यहाँ पे आपको ड्रॉ करना है, जो कि आपका वही लॉक रहेगा। तो यहाँ पे मैंने एक पैटर्न ड्रॉ कर दिया है। अब पैटर्न ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर आपको एग्री एंड स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप एग्री एंड स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे सिंपली आपको इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो आपका जितना भी एप्लीकेशन रहेगा ये सारा कुछ आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं नॉर्मली पकड़ लेता हूँ यूट्यूब, व्हाट्सअप को, ठीक है, टिकटॉक को पकड़ लेता हूँ, ठीक है। मैंने टिकटॉक को अभी यहाँ पे मैं लॉक करूँगा तो यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पे मैंने जैसे स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूँ वैसे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे app lock को यहाँ से इसको अलाउ करना होगा ट्रैकिंग, ठीक है। इस तरीके से आपको अलाउ करना है। फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो जाएगा तो सेकंड में आपको यहाँ पे प्रीमिट के ऑप्शन पे क्लिक करके अलाउ परमिशंस कर देना है इसका। अब देखो यहाँ पे मैंने व्हाट्सअप को क्लिक किया तो देखो यहाँ पे सारी एप्लीकेशन ये ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा जैसे आप परमिशंस दे दोगे।
तो देखो आप ये आपके व्हाट्सअप के ऊपर सारी एप्लीकेशन के ऊपर जो है App lock लग चुका है। आप नॉर्मली यहाँ पे मैं प्ले स्टोर को ओपन करके दिखा देता हूँ तो देखो यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे मेरा लॉक आ चुका है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप जो है अपने मोबाइल के अंदर जो है कोई भी लॉक जो है लगा सकते हो। जैसे यहाँ पे मेरा लॉक दे देता हूँ तो मेरा यहाँ पे जो है प्ले स्टोर का एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। अब मैं व्हाट्सअप का भी आपको दिखा देता हूँ। व्हाट्सअप के अंदर मैं व्हाट्सअप को भी ओपन कर देता हूँ तो व्हाट्सअप के अंदर भी यहाँ पे लॉक लग चुका है। अभी जैसे मैं व्हाट्सअप को ओपन कर देता हूँ तो देखो मेरे व्हाट्सअप के एप्लीकेशन में भी App lock लग चुका है। इस तरीके से आप अपने samsung के मोबाइल के अंदर जो है App lock लगा सकते हो किसी भी एप्लीकेशंस को। फ्री फायर भी है, फ्री फायर के ऊपर भी मेरा App lock लग चुका है। तो इस तरीके से कर सकते हो। वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE कर देना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक के साथ।